क्या इच्छाधारी नाग होते हैं? जानिये इस सस्च को भारत में नागों की सबसे ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं प्राचिनकाल से लोकमानस में यह प्रचलित है की एक एसा नाग होता है जो की इच्छधारी होता है अर्थात जो किसी का भी रूप धारन कर सकता है हिंदु धर्म में नाग पुजा का प्रचलन प्राचिनकाल से ही रहा है हिंदू पुरानिक ग्रंतों, किस्तों, कहानियों, आदी में कई तरह के नागों के बारे में उल्लेक मिलता है हिंदू पुरानिक कत्वाँ में यह एक एसी कोबरा जादी का नाग होता है जो सो वर्षित की उम्र पूर्ण करने के बाद रूप बदलने की ख्षमता प्राप्त कर लेता है और फिर वह सेकड़ों वर्षों तक जिवित रहता है ऐसी किवदंती भी है कि नागों में कुछ ऐसे नाग भी होते हैं जो सभी तरह का ज्ञान रखते हैं जिस तरह इंसानों में सिद्ध संत होते हैं उसी तरह नागों में सिद्ध नाग होते हैं जो किसी के भी शरीर का इस्तमाल करके इंसानों का भला करते हैं भारत के बहुत से ग्रामन चेत्रों में कुछ विशेश लोगों के शरीर में नाग देवता सवारी के उप में आते हैं और देश भर में नागों के कई मंदिर हैं माना जाता है कि इच्छादरी नाग के पास एक मनी भी होती है हिंदू पुराणिक मान्यता के अनुसार मनुश्यों और चोराश लाक योनियों के जीवों में कुछ ऐसे जीव होते हैं जो की रहस्यमई हैं उनमें से एक नाग भी है प्राचिन काल में 30 से 40 फूर तक के नाग होते थे स्रीक्रेश्ण ने जिस नाग हगासुर को मारा था वह करीब इतना ही बड़ा था पुराणिक ग्रंतों में नाग वन्स और नाग कन्याओं का जिक्र भी मिलता है महाभारत में उल्लेखी थे कि पांडु पुत्र अर्जुन ने नाग कन्या हुलिकी से विभा किया था और सर्प विशेशक्य बानते हैं कि इच्छाधारी नागिन का चरित्र पूरी तरह से कालपनिक है हाला कि विज्ञानिक यह तो कहते हैं कि नाग विश्व का सबसे रहस्यमई प्राणी है यह कोई नहीं जानता है कि पिछा देने नाग होते भी हैं या कि यह एक कपूल कलपना है